So hello guys, welcome to the Be Sports. ऐसा पहले बात करेंगे Hero ISL के बारे में। तो आईएसएल में था कल you know semifinal, first leg first semifinal Jamshedpur FC versus Kerala. And जैसे कि मैंने बोला ही था कि बहुत ही ज़्यादा क्लोज एंड टक्कर का मैच होने वाला, इजी तो बिल्कुल भी नहीं होगा दोनों ही टीम के लिए, ना ही जमशेदपुर के लिए ना ही केरला के लिए। एंड ये मैच जमशेदपुर ने नहीं जीता है, केरला ने जीता है वन जीरो से। एंड बहुत बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस उनकी तरफ से। एंड स्पेशली अगर हम लोग देख ले तो केरला का ओके साहल अब्दुल समाद ने जो गोल किया वो बहुत ही ज़्यादा एकदम बढ़िया टॉप क्लास लेवल का गोल था। एंड हाँ, अभी वहाँ पे लाइक बोला जा सकता है कि रहनेश का गलती था, लेकिन मुझे पर्सनली नहीं लगता है कि रहनेश टीपी का कोई वहाँ पे गलती था या फिर वो कुछ कर सकते हैं वहाँ पे। एंड बहुत बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस केरला की तरफ से। एंड डैनियल चीमा चुकू को बहुत सारा चांस मिला कल के गेम में, बट वो कन्वर्ट नहीं कर पा रहे थे। एंड थोड़ा सा परफॉर्मेंस उनका कल खराब ही था मैं बोलूँगा, मतलब एक सेमीफाइनल में जिस हिसाब से हम लोग परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट करते हैं उस हिसाब से तो परफॉर्मेंस उनका बिल्कुल भी नहीं था। ग्रेग स्टीवर्ट को जैसे कि मैंने कल के वीडियो में बताया भी था कि मार्किंग करना जरूरी था एंड उन्होंने वही किया है। मार्को लेस्कोविच एंड होर्मीपम रुइवा ने जो कल गेम खेला है, स्पेशली होर्मीपम रुइवा ने, मतलब एक इंडियन प्लेयर इतना ज्यादा बढ़िया गेम, इतना अच्छा ग्राउंड कवरिंग, प्लेयर मार्किंग से लेकर जोनल मार्किंग तक टू सम एक्सटेंट उन्होंने कोशिश किया एंड वो उन्होंने किया भी है सक्सेसफुली। तो बहुत बहुत ही ज्यादा तगड़ा लेवल का परफॉर्मेंस था कल के गेम में होर्मीपम रुइवा का, एंड देख के भी बहुत ज्यादा अच्छा लगा। एंड खबड़ा का भी परफॉर्मेंस लाइक अच्छा ही था, खबड़ा मतलब खैर है अच्छे प्लेयर हरमनजोत खबड़ा। एंड मेरे हिसाब से लाइक you know एक टीम परफॉर्मेंस उन्होंने दिखाया एंड इसी के कारण उन्होंने मैच जीता भी है। एड्रियन लूना ने भी बहुत ही अच्छा सपोर्ट दिया है, एल्वारो वास्केस, जॉर्ज पेरेडिया, हर एक का परफॉर्मेंस अच्छा था। वरना जमशेदपुर जैसे टीम्स को हराना अपने आप में बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है, ये हम सबको पता ही है। एंड डेफिनेटली सेकंड लेग में और ज़्यादा टफ होने वाला है, क्योंकि फर्स्ट लेग में तो खैर स्कोर लाइन वन जीरो है केरला के फेवर में, बट सेकंड लेग में क्या होगा ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा एक देखने लायक चीज़ होगा। जहाँ पे लाइक ऑलरेडी जमशेदपुर हार रहे, डेफिनेटली वो सेकंड लेग में और ज़्यादा अटैकिंग फुटबॉल खेलेंगे। एंड मेरे साथ साथ सेकंड लेग में जॉर्डन मेरी को भी फर्स्ट से खिलाया जाए एंड डैनियल चीमा चुकू को ना खिलाया जाए, क्योंकि लाइक थोड़ा सा वो ऑफ फॉर्म है, मतलब एक ही मैच उन्होंने खराब खेला है। सो, जो भी हो, मतलब ये तो खैर ओवन कॉयल का स्ट्रेटजी होगा। एंड बोरिस सिंह तो खैर अभी भी बेंच में ही है, क्योंकि वो मतलब ATK Mohun Bagan का जो मैच था उससे पहले ही वो इंजरी से रिकवरी कर रहे थे एंड इंजरी से रिकवर करने के बाद ATK Mohun Bagan के अगेंस्ट में वो पहला मैच था उनका एंड उसमें भी उनको हल्का सा इंजरी आया है, सो डेफिनेटली वो फिट नहीं है। एंड यहाँ पे like you know Owen Coyle को भी पता है कि एक अनफिट प्लेयर को खिलाना इतने हाई वोल्टेज मैचेस में डेफिनेटली सही नहीं होता है। तो इस सीजन में मुझे नहीं लगता कि बोरिस सिंह को और ज़्यादा मौका मिलेगा, जो भी होगा नेक्स्ट सीजन होगा। अभी बड़ा ऐसा नहीं कि बोरिस सिंह, मतलब डेफिनेटली बोरिस सिंह बहुत अच्छे प्लेयर है, बहुत तगड़े लेवल के प्लेयर है एंड डेफिनेटली उनके पास काफ़ी अच्छा फ्यूचर है। बट अभी के लिए मतलब सेमीफाइनल इंपॉर्टेंट है एंड जो भी हो देखते हैं कि सेकंड लेग में जमशेदपुर क्या कमबैक कर पाते हैं नहीं। चलो बात करते हैं आज के मैच के बारे में। तो आज का जो मैच है वो ATK Mohun Bagan versus Hyderabad FC है। काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और हाई वोल्टेज मैच, डेफिनेटली यार सेमीफाइनल है तो हाई वोल्टेज तो होगा ही। फर्स्ट लेग सेमीफाइनल का एंड अगर हम लोग इस मैच की बात कर ले तो ATK Mohun Bagan के टीम में डेफिनेटली पूरा जो उनका मिडफील्ड है पूरा फॉरेन डिपेंडेंट है मिडफील्ड, इंडियन प्लेयर्स नहीं है उतना। एंड लेनी को खिलाना चाहिए क्योंकि लेनी का परफॉर्मेंस भी लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा था और लेनी का रोल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड जॉनी कोको को मेरे हिसाब से खिलाया जाएगा, हुगो बुमस को खिलाया जाएगा या नहीं ये तो खैर मुझे भी नहीं पता क्योंकि यार कोचेस के बीच में मैनेजमेंट के साथ झमेला है हुगो बुमस का, तो वहाँ पे तो अभी बोलना मुश्किल है कि हुगो बुमस को खिलाया जाएगा नहीं। बट ये मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड हैदराबाद के तो कुछ प्लेयर्स खैर पॉजिटिव है तो पता नहीं वो खेलेंगे भी या नहीं, Ogbeche इस मैच में खेलेंगे या नहीं इसको लेकर भी डाउट है, जो कि यार बिल्कुल भी हैदराबाद के लिए अच्छा बात नहीं है। एंड तो यहाँ पे स्लाइट एडवांटेज ATK Mohun Bagan के पास है क्योंकि हैदराबाद का मेन टीम नहीं खेल रहा है। अगर हैदराबाद का मेन टीम खेल रहा होता तो एकदम ही इक्वल मैच हो जाता, बट लाइक अब जो हो चुका हम लोग कुछ कर तो नहीं सकते। बट डेफिनेटली मैं हैदराबाद को देखना चाहता हूँ क्या सेमीफाइनल में वो कैसा परफॉर्म करते हैं मानोलो मार्कस you know रोका के अंडर, एंड उनके अंदर भी कुछ ना कुछ तो उन्होंने भी स्ट्रेटजी बनाया ही होगा। एंड उनका स्ट्रेटजी देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। And no doubt Juan Ferrando का भी स्ट्रेटजी देखने में बहुत अच्छा लगता है। सो काफ़ी क्लोज एंड टक्कर का मैच हम लोग देखने वाले and attack versus almost attack ही होगा गेम क्योंकि लाइक हैदराबाद खैर ओपन फुटबॉल ही खेलते हैं। सो जो भी हो देखते हैं कि मैच फाइनली कौन सा टीम जीतता है। तो वो भी ATK Mohun Bagan की तरफ से, तो ATK Mohun Bagan ने इंटरेस्ट दिखाया है Ogbeche के ऊपर एंड बेसिकली उन्होंने मतलब Ogbeche के एजेंट के साथ बात स्टार्ट किया है, ऑलरेडी स्टार्ट कर भी दिया है जिनको नहीं पता। एंड Ogbeche का कॉन्ट्रैक्ट वैसे भी हैदराबाद के साथ खत्म ही हो रहा है इस सीजन के बाद, तो लाइक मतलब इंटरेस्ट दिखाना बनता भी। Ogbeche ने जिस हिसाब से इस सीजन परफॉर्मेंस दिखा है वो बहुत ही ज्यादा कमाल का है, मतलब एकदम ही टॉप क्लास परफॉर्मेंस दिखाया Ogbeche ने, ये तो खैर बोलने का जरूरत भी नहीं है। ऑलरेडी लाइक एक सीजन में सबसे ज्यादा गोल करने वाले प्लेयर बन चुके Ogbeche, और पता नहीं और भी कितने वो रिकॉर्ड्स तोड़ते अगर वो हर एक मैच खेल पाते तो लास्ट के दिख में तो उन्होंने मैचेस ही नहीं खेल पाया। बट डेफिनेटली बहुत कुछ ही ज्यादा ही एक्सपेक्टेशन है Ogbeche से। एंड अगर ATK Mohun Bagan इनका साइनिंग कंप्लीट कर लेते बेसिकली इनको रॉय कृष्णा के रिप्लेसमेंट में लाया जाएगा, क्योंकि रॉय कृष्णा इसके बाद अभी हम लोग को शायद इंडिया में या फिर ATK Mohun Bagan में खेलते हुए ना देख पाए। इंडियन क्लब से मेरे हिसाब से उनके ऊपर इंटरेस्टेड होंगे, होना तो चाहिए एटलीस्ट मेरे हिसाब से। एंड मेरे हिसाब से कोई दूसरा इंडियन क्लब उनको मिल जाएगा अगर वो मतलब इंडिया में खेलना चाहते हैं तो, ये भी काफी मैटर करता है क्योंकि लास्ट सीजन तक तो उनके पास you know J league से और भी बहुत बड़े बड़े लीग से ऑफर था, बट अभी उनका परफॉर्मेंस उस लेवल का नहीं है कि उनको जे लीग से ऑफर आएगा। सो, हाँ देखने लायक तो चीज़ है कि यार मतलब रॉय कृष्णा का नेक्स्ट क्लब क्या होता है, क्या वो इंडिया में ही रहते हैं या फिर इंडिया के बाहर चले जाते हैं, तो ये तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा देखने लायक चीज़ होगा। बट Ogbeche की अगर हम बात करें तो Ogbeche नो डाउट बहुत अच्छे सेंट्रल फॉरवर्ड पोजीशन के प्लेयर है, बट उनका एज ऑलरेडी 37 है एंड एज एक बहुत बड़ा फैक्टर यहाँ पे हो सकता है। अब देखते हैं कि क्या फाइनली Ogbeche ATK Mohun Bagan में आते हैं नहीं। सेक्शन Edu Bedia की तरफ से तो बहुत लोग पूछ रहे थे कि यार क्या Edu Bedia FC Goa में रहने वाले या फिर लाइक you know वो FC Goa छोड़ के जाने वाले। सो, अभी मेरे हिसाब से तो खैर FC Goa को इस जगह में एक चेंज का ज़रूरत है।
डेफिनेटली नहीं भी कर सकते वो लोग, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। Edu Bedia बहुत खराब प्लेयर भी नहीं है, बहुत मतलब अच्छे प्लेयर एक टाइम पे तो है, बट रिसेंटली उनका फॉर्म उस लेवल का नहीं है जिस लेवल का हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं। हाँ कभी कभी डेफिनेटली बहुत अच्छा गेम खेलते हैं वो, इसको लेकर भी कोई डाउट नहीं है, लेकिन आपको कंसिस्टेंटली लाइक वो जो परफॉर्मेंस Edu Bedia का पहले दो तीन सीजन में था, अभी वो कंसिस्टेंसी लाइक काफ़ी ज़्यादा जा चुका है। एंड लास्ट सीजन तक भी उनका परफॉर्मेंस बहुत खराब नहीं था, बट इस सीजन में उनका जो प्रेजेंस था वो कहीं ना कहीं फील नहीं हुआ। एंड खैर बीच के एक सीजन तो Edu Bedia ने as a bench player he like you know खेला है लोबेरा के अंडर। सो यहाँ पे लाइक मेरे हिसाब से अगर FC Goa चेंज करते हैं तो ये काफी अच्छा होगा, उनके लिए ही अच्छा होगा। एंड FC Goa के टीम को एक चेंज का जरूरत भी है, तो खैर क्लियरली दिख ही रहा है। और लाइक मैं भी चाहता हूँ Edu Bedia FC Goa में रहे, बट परफॉर्मेंस भी मैटर करता है, टीम का you know performance सबसे ज़्यादा मैटर करता है किसी भी क्लब के लिए। खैर ये तो बोलने का भी जरूरत नहीं है। सो, यहाँ पे अगर Edu Bedia को FC Goa का चेंज भी कर देते हैं कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, बट FC Goa के हैंड में पूरा, अगर वो चाहे तो Edu Bedia का कॉन्ट्रैक्ट भी एक्सटेंड कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत भी नहीं आएगा। बट अगर वो छोड़ना भी चाहते हैं तो ये उनका कॉल होगा। एंड देखते हैं कि क्या finally you know Edu Bedia FC Goa छोड़ के कोई दूसरे क्लब में जाते हैं नहीं। तो Premier league की तरफ से तो Premier league में आज मैच है मैनचेस्टर यूनाइटेड वर्सेस टॉटनहम में। काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग मैच हम लोग आज देखने वाले हैं, क्योंकि दोनों ही काफी ज्यादा लाइक इक्वल लेवल के ही टीम है। ऐसा नहीं कि यूनाइटेड एकदम टॉप लेवल का टीम है, नहीं, ऑलरेडी यूनाइटेड ने काफी बड़ा you know हार कंसीड किया है four one you know Manchester City के अगेंस्ट में, तो वो काफ़ी ज़्यादा मैटर भी करता है। आज वैसे भी यार Premier league में काफ़ी सारे मैचेस है एंड लाइक लिवरपूल ब्राइटन भी है एंड ब्रेंटफोर्ड बर्नली भी है। ब्रेंटफोर्ड के मैचेस देखने का सिर्फ एक ही रीज़न है, एरिक्सन अभी, वरना तो खैर मतलब उतना ज़्यादा हाइप नहीं होता है। बट हाँ ब्रेंटफोर्ड वर्सेस बर्नली का भी मैच है जहाँ पे शायद एरिक्सन खेलेंगे, चांसेस ज़्यादा ही है कि वो खेलेंगे। एंड ये मैच इंपॉर्टेंट इसीलिए भी है क्योंकि अगर टॉटनहम ये मैच जीत जाते हैं तो वो you know top five में तो चले जाएंगे। अगर थोड़ा सा ज़्यादा गोल मार्जिन से जीतते, लाइक दो गोल के मार्जिन से जीतते हैं तो वो टॉप फाइव में चले जाएंगे। एंड टॉप फाइव में क्या, वो टॉप फोर में भी चले जाएंगे बेसिकली। एंड अगर वो दो गोल के मार्जिन से जीत जाते हैं, अगर वो ऐसे भी जीतते हैं तब भी वो टॉप फाइव में जाने वाले हैं। तो इसीलिए उनके लिए भी इंपॉर्टेंट मैच है टॉटनहम के लिए। अगर वो like you know at least Europa League का जो स्पॉट है उसमें तो वो रहना चाहते हैं, क्योंकि कॉन्फ्रेंस लीग है, ठीक है कॉन्फ्रेंस लीग मतलब नया लीग है, बट यूरोपा लीग का जो लेवल है वो थोड़ा सा ज़्यादा है। एंड डेफिनेटली सारा कोई तो चैंपियंस लीग ही टारगेट करेगा, तो यहाँ पे चैंपियंस लीग में जाने के लिए भी उनको मेहनत अभी भी काफ़ी करना है। एंड ये मैचेस जीतना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चैंपियंस लीग के जो तीन टीम्स है Manchester City, Liverpool and Chelsea, ये तो ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका है। फोर्थ स्पॉट के लिए लड़ाई है Arsenal, United, West Ham and you know Tottenham के बीच में। एंड वुल्व्स भी थोड़ा थोड़ा फाइट दे रहा है, बट मेनली इन चार टीम्स के बीच में ही एक स्पॉट के लिए लड़ाई है। एंड सबको you know लड़के यहाँ से कुछ ना कुछ हासिल करना होगा। तो ये मैच इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वही चार टीम्स में से दो टीम्स का मैच है, Manchester United versus Tottenham. And ये मैच बहुत ज़्यादा मैटर करता है पॉइंट्स टेबल के लिए एंड इन दोनों टीम्स के फ्यूचर के लिए भी मैटर करता है, मतलब इस सीजन Premier league में इनका पोजीशन क्या होगा। सो जो भी हो यार, देखते हैं कि फाइनली ये मैच कौन सा टीम जीतता है। तो मैनचेस्टर यूनाइटेड के ही तरफ से तो मैनचेस्टर यूनाइटेड ने इंटरेस्ट दिखाया Robert Lewandowski के ऊपर एंड डेफिनेटली बहुत बहुत अच्छा साइनिंग होगा अगर ये साइनिंग होता भी है तो, बट चांसेस बहुत ही ज़्यादा लाइक मिनिमम है क्योंकि Bayern Munich you know Robert Lewandowski को छोड़ने नहीं वाले, इतना इजीली तो बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। एंड बहुत अच्छा खासा एक बिडिंग उनके ऊपर you know करना होगा। एंड न्यूज़ में तो खैर ये भी है, मिरर ने ही पोस्ट किया है कि मतलब Robert Lewandowski के साथ सर एलेक्स फर्गूसन ने बात भी किया है। मतलब फिर भी सर एलेक्स फर्गूसन उन्होंने कोचिंग तो छोड़ दिया बहुत टाइम से, बट फिर भी वो यूनाइटेड को जितना हेल्प हो सके वो करते हैं। मतलब रोनाल्डो के डील के टाइम पे भी बहुत लोगों को याद होगा कि रोनाल्डो तो सिटी में जाने वाले थे, but you know sir Alex Ferguson के साथ उनका बात हुआ एंड उसके बाद वो यूनाइटेड में चले आए। सो हाँ, मतलब कोशिश वो पूरा अभी भी करते हैं, मतलब कोचिंग भी कर देते तो शायद अच्छा ही हो जाता है, मतलब एटलीस्ट लाइक कुछ देखने को मिलता अलग एंड शायद ज़्यादा बेटर कुछ देखने को मिलता। बट खैर वो सब हम लोग बात नहीं करेंगे यहाँ पे क्योंकि वो हो नहीं सकता अभी करेंटली। बट हाँ, देखने में अच्छा तो लगता है, इसको लेकर तो खैर कोई डाउट नहीं है। बट Robert Lewandowski अगर यूनाइटेड में आते तो फॉरवर्ड पोजीशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। ऑलरेडी रोनाल्डो है एंड यही चांस है कि अगर रोनाल्डो यूनाइटेड छोड़ के चले जाते तभी Robert Lewandowski को लाया जाएगा। तो जो भी हो, देखते हैं क्या फाइनली Robert Lewandowski यूनाइटेड में आते हैं नहीं।